आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। फेक एडवर्टीजमेंट अब कोई भी कोचिंग आपको नहीं दे सकता और ये बहुत सही है। ये बेसिकली CCPA ने ड्राफ्ट गाइडलाइंस प्रिपेयर किया, अभी ये लॉ नहीं बना है, बट आपको बता दूं कि आप कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट, बहुत कहते हैं ना इतने घंटे हमारे यहाँ से पढ़े हैं, इतने हमने सिलेक्शंस दिए हैं, ठीक है, तो ये सब अब नहीं हो सकता। तो 100% सिलेक्शन गेम कुछ कोचिंग वाले करते हैं, बेवकूफ बनाते हैं बेसिकली, ठीक है। और देखिए पहली बात तो आपको मैं खुद कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाता हूं, बट मैं आपको एक चीज बता दूं कि विदाउट कोचिंग भी आप बिल्कुल एग्जाम निकाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं, ठीक है, वो आपकी मदद बहुत अच्छे से करते हैं, ठीक है। बस उससे यह है कि आपका जो एग्जाम निकालने का एक प्रॉपर आपको गाइडेंस मिल जाती है, और वो क्योंकि आपको मेहनत नहीं करनी पड़ती, वो सब सॉर्टेड फॉर्म में होता है। बट अगर कोई कोचिंग कह दे कि नहीं आपको 100% हम सिलेक्शन करवा देंगे, तो भाई वो बिल्कुल गलत है। देखिए कोचिंग हमारा बस रास्ता है आपको गाइड करना, रास्ता आपको तय करना है, आपको पढ़ना है, आपको हमसे पूछना है, ये समझिए बात, ठीक है। तो अब बहुत सारी कोच, कोचिंग्स अनयूजुअल, मतलब एकदम ऐसे क्लेम्स की कि भाई हमने तो ऐसे सिलेक्शन दे दिए कि ऐसी की तैसी कर दी, बहुत ढेरों सिलेक्शन दे दिए। एक मतलब जो UPSC की कोचिंग्स हैं, मतलब उसमें तो कोई, कोई, कोई एक कैंडिडेट जो टॉप किया है कि मैं इधर से पढ़ा हूं, मैं इधर से पढ़ा हूं, मतलब मैक्सिमम जो है कोचिंग्स वो इसका श्रेय लेती है। अच्छा वो इसमें गलत नहीं है। कैसे गलत नहीं है? एग्जाम्पल के तौर पे कि जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री ने तैयारी की अकेले, कोई कोचिंग नहीं की। अब मैंने इंटरव्यू के लिए एक कोचिंग पकड़ ली, मॉक टेस्ट के लिए मैंने दूसरी कोचिंग पकड़ ली, तो जब फाइनल सिलेक्शन में होगा ना तो वो सब मेरा नाम जो है वो दिखाएंगे कि ये हमारे यहां से पढ़ा है, हमारे यहां से पढ़ा है। बट ये मिसगाइडेड है, है कि नहीं? ये पूरा मिसगाइडेड है, क्योंकि पूरा कोर्स तो आप कैसे किया नहीं है, तो आप कैसे, बट कोचिंग को तो सर्वाइव करना है। मेरे ख्याल में होना चाहिए कि देखिए मैं, मेरे ऐसे काफी सिलेक्शंस होते हैं, ठीक है, और जो हमारे नॉन एकेडमिक कोर्सेज में मुझे डेली बेसिस पे टेस्टिमोनियल्स मिलते हैं, बट मैं इतना, मेरी आदत ही बहुत ज्यादा प्रमोट करने की, ठीक है, ना ही मैं बहुत ज्यादा उसको दिखाता हूं, ना ही मैं बहुत ज्यादा प्रमोट करता हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर अच्छा काम कर रहे हैं तो अल्टीमेटली आपके पास बच्चे आएंगे ही आएंगे, कोई बात नहीं। और इसीलिए हमने UPSC प्रीलिम्स का भी कोर्स निकाल दिया है। अगेन सिर्फ और सिर्फ साढ़े सात सौ रुपए का कोर्स है, बट इसमें आपको 200 प्लस घंटे लाइव सेशन, डाउट मैं खुद सॉल्व करूंगा जो भी आपको प्रॉब्लम होगी। बाकी टेस्ट सीरीज आपको 25 टेस्ट मिलेंगे, ढाई मतलब मिनिमम 25 है, मैक्सिमम 35, यानी कि तकरीबन ढाई हजार से साढ़े तीन हजार क्वेश्चंस के बीच। Current affairs आपको मिलेंगे ही मिलेंगे पूरे साल के। सी सैट आपको मिलेगा, ठीक है, ये रिकॉर्डेड है current affairs सी सैट, 6 महीने की वैलिडिटी है, अप्रैल तक क्लास चलेगी जब तक प्री नहीं हो जाता। और सब्जेक्ट वाइज UPSC ट्रेंड, इस पे डिस्कशन होगा, special Telegram group, SDM Rishi sir, Veronica ma'am, मैं, you know Varun Jindal जिन्होंने इस बार सिलेक्शंस दिए हैं काफी ज्यादा, तो ये सब जो है वो आपके लिए काम करेंगे और आपको इस बार UPSC प्रीलिम्स में सफल करवाएँगे। तो आप आइए और मजा आने वाली है क्योंकि लाइव क्लासेस 22 जनवरी को शुरू होंगी और जैसा कि मैंने कहा बहुत कम में हमने इस कोर्स को निकाला है। तो आप क्या है कि यहीं पे गाइडलाइंस, इसी के लिए गाइडलाइंस जो है वो इशू की है कि फेक क्लेम्स आप नहीं करेंगे, जो आप बोल रहे हो आपको वो देना पड़ेगा और ये सारी कोचिंग्स को मानना पड़ेगा, ठीक है। तो अब जो सर्ज है, ठीक है, बहुत ज्यादा मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट कोचिंग इंस्टीट्यूट द्वारा हो रहा है, ये मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने बोला है। और अब हम गाइडलाइंस निकालेंगे। कुछ लोग कहते हैं हंड्रेड परसेंट, कुछ कोचिंग, कोचिंग इंस्टीट्यूट कहते हैं हंड्रेड परसेंट जॉब गारंटी। भाई हंड्रेड परसेंट इस दुनिया में कुछ नहीं है मेरे भाई, हंड्रेड परसेंट तो कुछ होता ही नहीं है, समझ रहे हो। Central consumer protection authority CCPA ने प्रॉपर एक ड्राफ्ट गाइडलाइंस निकाली कि आखिरकार कोचिंग्स को क्या करना पड़ेगा, क्या-क्या देना पड़ेगा। अगर आप जो बोल रहे हो बस उतना दिखा दो, दैट्स इट, ट्रांसपेरेंसी रहनी, रहनी चाहिए। जो आपने बोला है आपको उतना दिखाना पड़ेगा। अब आपको बता दूँ कि ऑनलाइन और फिजिकल प्रेजेंस की बात ही, ही नहीं है। कोई भी कोचिंग हो, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, आपको इन गाइडलाइंस का पालन जो है वो करना पड़ेगा, ठीक है ना। और जो मिसलीडिंग प्रैक्टिसेस होती है उसको कर्ब करने की कोशिश है। एम्फेसिस यही है कि पूरा जो ट्रांसपेरेंसी है, जो पारदर्शिता है वो बनी रहे और बच्चे को जानने का पूरा हक है। जैसे ऑफलाइन कोचिंग्स है, बहुत महँगा, मतलब एक एक दो दो ढाई ढाई लाख लेती है। देखिए अब मैं इसमें कुछ बुरा इसलिए नहीं कह रहा हूं क्योंकि उनका एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और उसको उसको संभालना होता है, है ना। अ, जैसे दृष्टि आईएएस के जो फाउंडर है विकास सर, विकास दिव्य कीर्ति सर, ठीक है, कमाल के, मतलब सबके लिए मिसाल है वो। तो उन्होंने बहुत सही बात बोली थी कि, अ, जब उनसे पूछा गया था कि ढाई लाख आप फीस लेते हैं, दो लाख फीस लेते हो, तो उन्होंने कहा कि देखिए हमारे पास कोई फंडिंग नहीं है, हमारे पास कोई इन्वेस्टर्स के अरबों रुपए नहीं है, खरबों रुपए नहीं है, और हमको एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर चलाना होता है। जो UPSC टीचर्स है वो बहुत ज्यादा एक एक दो दो तीन तीन चार चार लाख रुपए लेते हैं, तो उन सबको, and same goes with me, मेरे तो कोर्सेज वैसे ही बहुत सस्ते होते हैं, ठीक है ना। तो ना ही मेरे पास कोई फंडिंग है ना ही कुछ है, बल्कि तीन तीन सौ, अब ये कुछ सात सौ का मैंने निकाला है, शायद कहीं पे भी नहीं, और क्वालिटी बहुत जबरदस्त। तो उन सबको मेंटेन करने के लिए कॉस्ट होती है, ठीक है, तो कॉस्ट जो है वो बेयर करनी पड़ती है। बट फिर भी दो ढाई लाख रुपए, अ, ज्यादा है पैसा काफी, और हर किसी के बस में होता भी नहीं। अब जैसे भारत में मान लीजिए कि सौ प्रतिशत लोग हैं, तो उसमें से साठ परसेंट, ठीक है, फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट गरीब, बहुत गरीब या मिडिल क्लास में आएँगे, या आप ज्यादा ही मान लीजिए, है ना। तो अब इसमें है क्या कि जैसे कोई इंसान बहुत ही बच्चा, कोई बहुत इंटेलिजेंट बच्चा है, वो क्या मान लीजिए कि कोई इंटेलिजेंट बच्चा है, वो सपोज करिए कि पंचर बना रहा है, बट हाईली इंटेलिजेंट है, अगर उसको आईएएस बना दिया जाए तो वो देश बदल दे, बट वो जिंदगी भर पंचर बनाएगा, ना ही उसके पास इतने पैसे हैं, ना ही उसके पास इतने रिसोर्सेस हैं, ठीक है, क्योंकि लाख रुपए एक बहुत बड़ा अमाउंट हो गया, आप समझ रहे हो। तो इसीलिए कहीं ना कहीं ये किसके पास है, ये उन लोगों के पास है जिनके पास इतना पैसा है। तो ढाई लाख भी अगर कोई कहीं से लेके आ रहा है तो कहीं इंतजाम करके ही लेके आ रहा होगा, और ये बहुत बड़ी रकम है, आप समझ रहे हो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। तो अब उसमें जब ऐसे मिसलीडिंग क्लेम्स होते हैं तो आप ये समझिए, कैसा होगा फिर? सो कोचिंग इंस्टीट्यूट अब यहाँ पे यही बोला है कि कोई भी फॉल्स क्लेम आप नहीं कर सकते। आप success rate 100% success rate आप बोलते हैं, नंबर ऑफ सिलेक्शंस की बात बोलते हैं, कोई भी practice leading to consumer misunderstanding, जिससे कंज्यूमर जो है वो मिसअंडरस्टूड करे, तो ये आप नहीं कह सकते। गाइडलाइंस ये बता रही है कि भाई ट्रांसपेरेंसी और consumer autonomy is very very important. आप ये समझिए कि सबसे पहले तो जो आपने बोला है वो दिखा दो और उसमें दिखाओ, ठीक है। ऐसा नहीं कि कहीं से टेस्ट सीरीज आपने ली और बोल दिया कि नहीं ये तो हमारी कोचिंग से ही पढ़ा है, कहीं इंटरव्यू मॉक इंटरव्यू दिया, नहीं नहीं तो हमारी कोचिंग से पढ़ा, कहां से आपकी कोचिंग से पढ़ा है, उसकी मेहनत है। कई बार ऐसा भी होता है, बहुत लोग फंसे भी, अभी एसएससी का स्कैंडल हमने देखा किस तरीके से बच्चे भी, कुछ लोग जो है जैसे ही आपका सिलेक्शन होता है कोचिंग के कॉल आना शुरू, अरे इतने पैसे ले लो यार, इतने पैसे ले लो, उतने पैसे ले लो, हमारे यहां से बोल दो, हमारे यहां से, कुछ लोग ही कर भी देते हैं, ठीक है ना। <laughs> तो भैया सब पैसे का खेल है बाबू भैया। कोचिंग इंडस्ट्री बहुत बड़ी है बेटा, समझ रहे हो, बहुत सारे पेपर लीक कहां से होते हैं, जगह जगह बैठे कोचिंग माफिया, ये चीज है और सरकार को इस पर कार्रवाई करनी चाहिए। तो वेदर पेड और फ्री आर क्लियरली कम्युनिकेटेड, कुछ भी हो आपको क्लियरली कम्युनिकेट करना है। फिर उसमें कमिटी किसमें इन्वॉल्व थी, ठीक है, सीसीपीए डेफिनेटली कमिटी है ये। और यहां पे मैंने क्या बताया कि अभी एक गाइडलाइंस है ये बस, ठीक है। तो आप इसमें ये जो गाइडलाइंस है इन कमिटी ने बताया और बताया कि बहुत ज्यादा जरूरी थी, क्योंकि देखिए ऑनलाइन और ऑफलाइन कोचिंग्स ये दोनों ही बढ़ती जा रही हैं और इसीलिए हम चाहते हैं कि कोई भी, अगर मान लीजिए कि कोई, क्योंकि कंज्यूमर हमारे लिए क्या है, हमारे लिए आप हैं, तो आप कंज्यूमर हैं, तो उनको बेवकूफ ना बनाया जाए। और उसके बाद बहुत अच्छे से डिस्कस किया और फिर हमने इसको जो है वो इंप्लीमेंट किया है। अब एक्शन होगा। सीसीपीए ने पहले भी स्वतः संज्ञान लिया था मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट, अभी आया था ना, बहुत सारे कोचिंग संस्थानों के ऊपर जो है उनके ऊपर कार्रवाई हुई थी। कमेटी ने ऑब्जर्व किया था कि इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जैसे कोर्स डिटेल्स हो गया, ड्यूरेशन हो गया, फीस हो गया, इसको जानबूझ के कंसील किया गया था, जानबूझ के जो है वो दिखाया नहीं गया था, ठीक है ना। अब इसमें जो कमेटी थी इसमें एक तो एनएलयू, ठीक है, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के रिप्रेजेंटेटिव थे, फिटजी, खान ग्लोबल स्टडीज, इकिगाई, लाल बहादुर शास्त्री, लबासना, ठीक है। तो ये सब जो है यहां पे मतलब इस मीटिंग में इन्होंने पार्टिसिपेट किया और उसके बाद फिर जो है ये गाइडलाइंस है बनाई गई, राइट। तो अब यहां पे पांच लाख पेनाल्टी जो है, जो फॉल्स क्लेम करते हैं आईएएस टॉपर्स के ऊपर, उतनी पेनाल्टी जो है वो लगेगी। और सीसीसीपीए ने यही बोला, जैसे अभी यहाँ पे इकरा आईएएस के ऊपर जो है उन्होंने बताया था कि ये जो रैंकर्स है हमारे यहाँ से, तब यहाँ पे इनके ऊपर जो है वो पेनाल्टी लगाई गई थी, राइट। तो ये चीज है। तो कोचिंग इंस्टीट्यूट सबसे पहले क्या क्या मेंशन करने वाला है, रैंक सिक्योर्ड, जो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स ने जो भी रैंक सिक्योर की है, फिर कोर्स क्या ऑप्ट किया है, कोर्स की ड्यूरेशन क्या है, क्या ये पेड है, क्या फ्री है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि भाई ये फ्री है, बाद में पता चलता नहीं नहीं भैया ये पेड है। तो ये सारी चीजें जो है वो सब इनको मेंशन करनी पड़ेगी। और साथ ही साथ 100% सिलेक्शन, 100% जॉब क्लेम की गारंटी कोई नहीं दे सकता कि 100% जॉब लगी, 100% जो है, ये जो डिस्क्लोजर इंपॉर्टेंट, ये सारी इंफॉर्मेशन जो एडवर्टीजमेंट में आप यूज कर रहे हो और जो आप दोगे ना, वो सब आपको दिखानी पड़ेगी विथ प्रूफ कि हाँ भैया हमने ये सब किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना। तो वही है कि कई बार अब इससे पहले इकतीस कोचिंग संस्थानों के ऊपर जो है सीसीपीए ने एक्शन लिया था, ठीक है, और नौ पे फाइन जो है वो लगाया था कि कुछ coaching इंस्टीट्यूट जो जानबूझ के ऐसी इंफॉर्मेशन दिखाते हैं ताकि बच्चे ज्यादा से ज्यादा course ले, ठीक है, लेकिन जब वो अंदर जाते हैं तो उनको पता लगता है हो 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 कोई मांजरा कुछ और ही चल रहा है। तो सबसे बड़ी बात है कि कहीं पे भी आप एडमिशन ले, कहीं पे भी आप कुछ भी अगर आप ले तो उसकी अच्छी जानकारी रखें, प्रॉपर तरीके से पढ़ें कि हाँ ठीक है, और जब संतुष्ट हो तभी आप जो है वो you know आप उसमें एनरोल करें। बाकी हमारा course प्रीलिम्स के लिए स्टार्ट हो गया है, तो आप एनरोल कर सकते हैं। Thank you so much.